अब क्या बताते हैं तक हुआ है कि गरत आकर चला गया जंगल में बन मेज़ा बैठा एक बार बिक्साल ले आता सेर किसी गाउं से जा करके उसको दो तीन दिन तक सुखा कर रोटियों को उसको भिगो भिगो कर खाता रहा लेकिन उस तब से उन साधनाओं से तुराजा बन गया फिर बिखारी बन करता रहा तुझे ये वास्ततो गयान नहीं मिला कोट जनम तुराजा की ना मिटीन मन की आसा बिक्सको कैदर दर गुम्या ये मिला ननिर गुनिरासा ये वस्तों नहीं मिले जिस कारण से कोट जनम इंदर कुबेर इसकी पद्वी बिर्मा वरंधरम राया और विष्णो ना इस भी नासवाण इनके फुजारी तो अटोमेटिक फिर जनमर की फिर इनन का फिर एबरम शर्पुर्ष ज्टनरंजन ये बी नासवान गीता ज जनमर जुआ झाल नमर भारा जई जनमर चार के जनमर पांस करका है गीता जी का ग्यान दे रहा है अब ये भी नासवान और गीता जिद्धाय नंबर 15 के स्लोक अबश्वां करता है ये लोग तर्माविस सेविवर्ति अवय स्वर है कि उत्तम पुरुष्श तो इन दोनों पुरुषओं से शरपुरुष और रक्षरपुरुषए कोई और है वही वास्ताव मरण जिद्धाय करता है वही सब दार्न पुरुषण करता है सब का पालग है वो ही सब का जनक है, तो वो परमातमा तो अविनासी वास्तों में वो है, सरपुरुस ये जो तिनरंजन है, इसके 21 बर्मांड है, और अक्सरपुरुस ये परबर्म है, इसके साथ संग बर्मांड है, इसके अंतरगत, और परमक्सरब्रम ये कबीर साहिब है सत्पुरस है ये सब का ओराल कंट्रोलर है असेंग बर्बंडों का स्वामी है ये वास्ताव माविनासी भगवान है तो क्या बताया है कि इंदर, कुबेर, इसकी, पद्वी यानि सुर्ग का राजा भी बने तुम अपने पुनकर्मों से पुनक्सिन होते हैं फिर नरक में भी गए तुरा सी लाख योनियों में भटकते रहे इंदर, कुबेर, इसकी, पद्वी, बर्मा, वरुनध्रम राया और विश्णों नाथ के पुरकों जाके तुम फिर भी वापस आया तुम विश्णों के लोग को सबसे उत्तम मानते हुआ गए हुए पुराणी भी वापस आते हैं ब्रह्म लोक में गए हुए पुराणी भी जनमर्ट्यू में तो गीता जिद्धाय नमर पंदरा के स्लोक नमर चार में कहा के तत्वदर्शी संत की प्राप्ती के पस्चाथ परमेश्वर के उस परमपत की खोज करनी चाहिए जाने के बाद सादक फिर लोटकर कभी संसार्मा नहीं आता वो है पूर्ण मोक्स और गीता ज्यान दाता अपने से अन्य परमेश्वर की स्रण में उसी परमकसर बरम की स्रण में जाने को कह रहा है अठार में दाय के बैसेट में स्रोक में और अठार में दाय के छेश्वर की स्रण में जा उसकी करपा से ही तो परम सानती को और सनातन परमधाम को पराप्त होगा और वहां जाने के लिए तुन्हें मेरे सुतर के जो साधनाई है मुझे मैं छोडनी पड़ेंगी मुझे मैं छोड़ जा, मुझे दे दे ओम नाम का जाप और यहां की एग और बाकी दो मंतर जो रह जाते हैं सतनाम में जो दो अक्षर है वो एक इस अक्सर पुरुस का मंतर है जो सत नाम के ओम के साथ दूसरा आपको दिया जाता है तो वो क्या करेगा हमारे को साथ संग बर्मंडों से पार जाने का किराया है इसका टेक्स दे देंगे हम दूसरे मंतर दें तीसरा मंतर जो सार नाम है वो हमें सचखंड सत लोक में सथाई सथान देगा अब परमात्मा क्या बताते हैं असंग जनम तना मरत्या होगे जीवित क्यों नाम रह रहे और दौदस मज मेल मठबोरे बोर ना देद रह रहे ये रहसे था परपुन्यात्मा अभी तक परमात्मा ने आठोपा रखा था अभी तक दस माद्वार दस माद्वार पगाटा जोड़ रहे थे वो सत लोक के गीत गाउए और परमात्मा ने बताया वो तो बर्मिय लोक में हुआ है और एक जम्मू के अंदर है एक कभीरपन थी उसने कित एक गयरमा दवारत पड़ पन दिया कभीरपहाईब की गारी में वोगनो में ख सबस्य विश्ममा किसी के पास नहीं वो गयरमा दवार मेरे पास है एक गयरमें दवारत बात नपने सारा प्रोसेस उनाची है उसके पास जब आतुमने अरो तो दौदस मत मैल मठ बहुरे बहुर ना देद रहरे वो तो बार में दुआर में है जैसे दसमा दुआर तो ये काल के लोक मही खोल बंद हो लेता है एक ही विर्मांड में और इसके 21 ब्रमांड भी एक ऐसे पैक्ट है चारों तरफ से उससे जब हम परबर्म के लोक मह परवेश करते हैं वो है ग्यार मादवार ग्यार मादवार तो परबर्म के लोक तक जाने का हर वही तक रह जाएगा आगे नहीं सत लोक नहीं जा सकता तो फिर बर्मा दवार है जो साथ संग्पर मांडों से आगे हमने सत लोक मह परवेश करना है उस बर्म में दवार को पार करके हम वहां सत लोक जाएंगे तो यहां आदनी गरीब दास साहिव जी बताते है दौदस मद महल मठ बोरे वो महल वो मठ प्रमात्मा का जो सताई स्थान है वो बर्म में दवार के पार है दौदस मद महल मठ बोरे बोरना दे धरहरे वहां जाने के बाद फिर नहीं आदा पड़ता फिर क्या बताते है दोज्जिक भिष्ट सभीत है देखे राज पाठ के रसिया अब यहां के चक्कर में तेने नरक भी देखा स्वरग में भी चला गया और यहां भी राजा भी बन गया और फिर गदा भी बन गया बता क्या करें इस विदाओं का फिर क्या बताते है के सत्गुरु मेले तो इच्छा मेटे पदमल पदे समन चलहन सा उस लोक पठाऊं जो आदी अमरे अस्थान क्या बताते हैं कि परमात्मा बता रहे है आदनी गरीबदा साहिव जी बता रहे है परमात्मा कबीर परमेश्वर के विशे में और सत्गुरु मेले तो इच्छा मेटे और पदमल पदे समान यानि कोई संथ सत्गुरु मिलेगा तो यहां से आपकी इच्छा हटावगा इन अकली इन काल की भांग के आदार पर जूठे सुख को तुम सुख मान रहे हो कबीर साहब कहते हैं जूठे सुख को सुख का है यह मान रहा मनमोद यह सकर चबी नाकाल का कुछ मुख में कुछ गोद है तो क्या बता है कि सत्गुरु मिले तो इच्छा मेटे हैं जैसे आपको बता कोई चेर्मेन बन जाता है तो मले बनने की चेश्टा करता है मले बन जाता है तो इन्हों सोचे मुख्य मंतरी बनो मुख्य मंतरी बनने के बाद भी संतुष्टी नहीं होती इसकी कती नो के पर धान मंतरी बनो जब आनद हो है इतने गदा बन जा मर्त्यू हो जा अब जो काम करना था उसका उसके तो स्टार्ट भी नहीं किरा अब इन्हे डले डोगे चला जाता है प्राणी प्रमात्मा कहते है अगम निगम को खोजले बुधी विवेक विचार उदे अस्त का राज मिले तो बननाम बिगार यानि वर्त के डले ढोड़े हैं जब सत्वगती नहीं की तो तो इस परकार कहते हैं सत्गुरु मिलेगा तो यहां की सब इच्छाओं से आपको हटा देगा कि यहां कुछ भी मंगन की हो सकता नहीं है यह तो तुम मांग ही मत यहां की वस्तु है यहां की तो हम वैसे दे देंगे आपको रूंगे में और सकता होगी अन्ने से अधिक देंगे लेकिन इतनी नहीं देंगे आपको यह माया जो आपको डबो दे आउसे कवसे देंगे आपका कोई काम नहीं अड़त देंगे गारंटीड बात है आप क्या बताते हैं सत्गुरु मिले तो इच्छा मेटे पद मिल पदे समाना चल हनसा उस लोग पठाऊं सुकसंबेद और इसके एक एक अकसर का एक विशेस गोड रहस्य हैं इनके अंदर इसमें लिखा पद मिल पदे समाना गीता जिद्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर चार में कहा कि जब तत वो दर्सी संत मिल जा उसके पसचाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद सादक फिर लोटकर कभी संसार में नहीं आते एक पद का रत है वे ओफ वर्सिप यानि पूजा की पदती और दूसरे पद का अर्थ है जहां जाने के बाद लोट कर नहीं आते, उस पद में आप पहुँच जाओगे सत्गुर मे ले तो इच्छा मेट है, पद मिल पदे समाना पद मिलने से सही पदती भक्दी की मिलने से और पदे समाना उस सत्लोक को प्राप्त हो जाओगे, जहां जाने के बाद फिर लोट कर संसार में कभी नहीं आते कि चल मेरे बच्चे तुझे वहाँ ले जाओं जो आदी अमरस्थान है जहां जाने के बाद कभी लोट करनी आत वापस आता जहां जरा मरन नहीं है वहाँ किसी चीज का अभाव नहीं है और बहुत सुंदर सिरिष्टी है वहाँ की सब पराणी एजिटीज है लेकिन वहाँ कुट्य गदे सूर वाली सिरिष्टी नहीं है वहाँ मनुस वाली सिरिष्टी सदा भाहर वरक्स है यह नकली सत लोग के गुनगायने वाली जोंगा परकास ही परकास है भगवान वहां है ही नहीं वहां तो जीव जा कैसे मिल जाता जैसे बून सुमंदर में फिर वह टिंडे लेंगे हम जा के जहा कुछ भी कोई नहीं उस्ते तो यहीं ठीक अपने आपने जा दके खान दे अपने अत्मा हो क्या बताते हैं के कचिर मुख्ती जहां पीकरती माया होरी दड़स दस गरीब अवयपद परंसे वो मेले राम अवी नसी कहते हैं जो यहां की चार मुक्तियां हैं जिनको तुम यहां की अंतिम और सुखदाई मानते हो यह भी सथाई नहीं है यह भी सुरग में गए मां सुरग में गए समापतोते पुन फिर नरक में और गदे कुटे बन गए यह तुमारे हाथ नहीं रहती सदा यह चार मुक्ति य ये भी नासवान है और सत लोग के अंदर गए हुए प्राणी को ये सदा उपलब्द रहेंगी कभी नास नहीं होता और वो अविनासी प्रमात्मा मिलेगा प्रमक्सर ब्रह्म चार मुक्ति जहां चंपी करती चार मुक्ति ये तुरी सेवा में रहेंगे आजर खडी रहेंगी ये सुख तुझे वहां सदा बना रहेगा इसलिए सुख सागर है वो वो अविनासी राम मिलेगा वहां आपको अरसदा सुकी रहोगे बो सत्कुर्देव की जैहू